अभी वैसे रहुन ने बड़ा बर्णन किया पात साल पहले में जब आया था और शायद उस समीट की तारी या घटना आपके ग्रूप को तो याद रहना बहुत स्वाभाविक है लेकिन शायद पत्रकार मन ये भी सोच सकता था और सायद सोचा होगा लेकिन बोलते नहीं होगे कि क्या कारण होगा कि एक इनसान अपने कर्विट्मेंट के कारण इस समीट में इतने ही शांत मन से आया था और उसी समय वो किसी प्रक्रिया को दोड़ा रहा था और जो दूसरे दिन सुबह दुनिया के लिए बहुत बड़ी ख़वर होगे थी और मैं मानता हूँ जुरूर आप लोग इसका इनालिसिस करेंगे और शायद वो 28 फरवरी थी 2019 और माहुल तो ऐसा ही था और मैं भी बहुत शांती से आप सबसे नमस्ते नमस्ते करके निकला था और भारत ने बाला कोट में एर स्ट्राइक की थी रात को और वो एक दिन था और एक दिन आज है और आपने देखा होगा कि आतंक के सरगना हो या विकास और शांती की चाहत रखने वाले देश हो सब मने राइजिंग भारत अनुभव किया है ये नया भारत आतंक के जख्म को नहीं सहता है बलकि आतंक के जख्म देने वालों को पूरी ताकत से सबक भी सिखाता है जो हमें आतंक की हमलों के जख्म देते थे उनकी क्या हालत है ये देशवासी भी देख रहे हैं और दुनिया भी देख रही है एक सुरक्षित राष्ट ही एक विक्सित राष्ट का आधार होता है और आज यही भारत की पहचार है और यही राइजिंग भारत है साथियों चुनाओ का मौसम है चुनाओ की सरगर्मी बिलकुल सरपर है तारिखों का एलान भी हो चुका है आपकी समीट में भी कई लोगों ने अपने विचार रखे है डिबेट का महल बना हुआ है और मैं मानता हूँ लोगतंत्रिक यही खुपसूरती है देश में भी दीरे दीरे चुनाओ प्रचार जोर पकड़ रहा है सरकार अपने दस साल के कामकाजगा रिपोर्ट कार रख रही है हम अगले पचीस साल का रोड़ मैप बना रहे है और अपने तीसरे टम के पहले सो दिन का प्लान भी बना रहे है दूसरी तरब हमारे जो विरोधी हैं वो भी नए किर्देवान बना रहे हैं आज ही उन्होंने मोदी को एक सो चारवी गाली दी है औरंग जेब कहकर नवाजा गया है मोदी की खोपड़ी उड़ाने का एलाम किया गया है इन सब पॉजिटिव नेगेटिव बातों के बीच दुनिया का सबसे बड़ा इलेक्शन जारी है चब्वी सो से ज़्यादा पुलिटिकल पार्टियां करीब सत्तानवे करोर मतदा का 97 करोर वोटर्स करीब 2 करोर फर्स्ट रेम वोटर्स लोग तंत्र के इस पर्व में हिस्सा लेने जा रहे हैं मदर अब डेमोक्रिसी के तौर पर ये हर भारतिय के लिए यहां इस हॉल में बैटे प्रतिक व्यक्टी के लिए और आपके टीवी के दर्शों को के लिए भी उतनी ही गर्व की बात है साथियों आज पुरी दुनिया 21 सदी को भारत की सदी कहती है बड़ी बड़ी रेटिंग एजन्सीज बड़े बड़े अर्थ सास्त्री बड़े बड़े जानकार राइजिंग भारत को लेकर बहुत आस्वस्त है और इन लोगों के मन में कोई इप नहीं है बट नहीं है नो इप नो बट अकिर ऐसा क्यों है कोई सवालिया निशान नहीं है ऐसा क्यों है ऐसा इसलिए है क्योंकि पूरी दुनिया आज ये देख रही है कि पिछले दस साल में भारत ने कितने बड़े परिवर्तन किये है आज आज जी के बाद से जो सिस्टिम बना जो वर्क कल्चर बना उस सिस्टिम में ये ट्रांस्फर्मेशन लाना इतना आसान नहीं था लेकिन ये हुआ है और ये हम भारतियों ने ही करके दिखाया है आज भारत का confidence level हर भारतिय की बातों में जलगता है आज हम विख्षित भारत की बात कर रहे है आज हम आत्मनिर पर भारत की बात कर रहे है और लोग चाहे विपक्ष में हो देश के भीतर हो या देश के बाहर हो सब भारत की उपलब्डियां देख रहे हैं सिर्फ दस साल में पचीस करोड लोगों का गरीबी से बाहर निकलना क्या ऐसे ही हो गया होगा क्या सिर्फ दस साल में भारत का ग्यारवे नंबर से पांचवे नंबर की एकोनमी बन जाना क्या ऐसे ही हुआ होगा क्या सिर्फ दस साल में भारत का फोरेक्स निजव बढ़ करके 700 बिलियन डॉलर के पार होग पहुँच जाना यह क्या ऐसे ही हुआ होगा क्या सिर्फ दस साल में भारत का एक्सपोर्ट 700 बिलियन डॉलर पार कर जाना क्या ऐसे ही हुआ होगा और ये तो अभी कुछ भी नहीं है अभी तो और भी आगे जाना है साथ यहां बड़े बड़े जन्नालिस मौझूद है इंडुस्री की लोग है सिविल सुसाइटी की दिगज है पुलिटिकल फिल्ड के लोग भी है विरोकेसी वर्ल के भी लोग है आप जानते हैं कि हमारे यहां सरकारों में विरोकेसी में काम कैसे होता रहा है फिर वो एक फैक्टर क्या था जिसकी वज़े से यह बड़लाव आया वो एक फैक्टर है नियत नियत सही तो काम सही और नियत कौन सी नेशन फर्स की नियत मेरे देश में कोई कमी नहीं है कि उसकी पहचान गरीब देश के रुप में हो हम दुनिया के सबसे युवा देश है एक समय में हम ज्ञान में विज्ञान में सबसे आगे रहें दुनिया की कोई बज़े नहीं है कि भारत किसी भी देश से पीछे रहें बस हमें नेशन फर्स की नियत के साथ आगे चलना है ये देश जो हमें इतना कुछ देता है हम उसमें सिर्फ रहते हैं या फिर देश के लिए कुछ अलग करते भी हैं ये फर्क बहुत बारीक है लेकिन बारीक सा फर्क ही देश को आगे ले जाता है जिस दिन आप अपने काम को देश के साथ जोड लेंगे आप जो कुछ भी हैं आप डॉक्टर हैं, इंजिनियर हैं, स्टार्ट अप शुरू कर रहे हैं जिस दिन आप अपने काम को देश के लक्षों के साथ जोड लेंगे तो समझ लिजिएगा कि नेशन फर्स का बीच आप में अंकुरित हो गया है यही नेशन फर्स का बीच आज सरकार में, सस्टम में, हर व्यवस्ता में, हर व्यक्ति में देश के कोने कोने में, राइजिंग भारत का आधार मन रहा है सिर्फ अपने लिए ही जिए सिर्फ अपने लिए जिए तो क्या जिए जीना है तो देश के लिए और मरना भी है तो देश के लिए साथ योट 2014 से पहले और आज की स्थिती में एक और ऐसा अंतर आया है जिसकी उतनी चर्चा नहीं होती है इस चर्चा देश की साख से जुड़ी है जिस देश की साख गिर रही हो उत देश के लोगों का स्वाविमान भी उंचा नहीं रह सकता 2014 के पहले भारत के साथ क्या स्थिती थी अब याद कीजिए 2014 से पहले घर घर में ब्रस्टाचार बड़ा मुद्दा था देश की साख गिर रही थी लेकिन तब की सरकार जूठे तरकों के आधार पर अपने गोटानों को डिफेंड करने में जूटी रहती थी आज स्थिती एक दम अलग है आज सरकार ब्रस्टाचार पर कड़े एक्शन ले रही है जो एक्शन लिया उसका हिसाब दे रही है और ड्रस्टाचारी जूट बोल बोल कर खुद बच्चाव की मुद्रा में है तब देश पुछता था कि पावरफुल लोगों पर ED, CBI जैसी एजन्सिया एक्शन क्यों नहीं लेती ये सवाल पूछा जाता था आज पावरफुल और बस्ट लोग पूछ रहे हैं कि एजन्सिया उन पर एक्शन क्यों ले रही है ये अंतर दस संगलों में आया है बात भही है नियत सही तो काम सही करप्शन पर कारवाई ये मेरा कमिट्मेंट है साथियों हमारे देश में ब्रस्टाचार इसलिए भी अधिक था क्योंकि सरकारी दप्तर सर्विस सेंटर बनने के बजाएं पावर सेंटर बन गए थे हर काम के लिए देश वासियों को सरकारी दप्तरों के चक्कर लगाने पड़ते थे हमना सरकारी दप्तरों को सत्ता के बजाएं सेवा का केंद्र बढ़ाया सरकारी सेवाईं जादा से जादा फेस्ट लेस हो बिल से लेकर टेग जमा करने तक कि अधिकतर सेवा ये, ऑनलाइन हो, हमने इसका प्रयास किया, आज सरकार की जादातर खरीद, जैम पोर्टल के माद्यम से होती है, आज सरकार के टेंडर, ऑनलाइन होते हैं, आप याद करिए, टूजी जैसी सामान्य सुविदा के लिए, पहले की सरकार में, कितना बड़ा प्र तो पता नहीं ये क्या क्या करते हैं, साथियों, पहले के समय में, ब्रस्टाचारी बहुत दिमागी तिकणम रगाते थे, हमारी सरकार, ऐसे ब्रस्टाचारियों का इलाज, टेक्नोलोजी से भी कर रही हैं, आज ब्रस्टाचारियों की धरपकड आसान हुई है, आज मनी ट्रेल को छुपाना और कैश को छुपाना दोनों मुश्किल होते जा रहे हैं, और इसलिए कभी किसी सरकारी बाबू के घर से, बिस्तर से, दिवारों से, नौटों की गड्डिया निकलती हैं, कभी किसी कॉंग्रेस के सांसत के घर से, सैंकडो करोड की नौटों के धेर निकलते हैं, कभी किसी टी-े-म-सी के मंत्री के घर से, नौटों के धेर निकलते हैं, इसलिए चारों तरफ बॉखलाहाट नजर आती है बिल बिलाये हुए हैं और ये सर्थ होता क्यों है बात वही है नियत सही तो काम सही साथियों आप मैसे जो सीनियर उन्होंने वो दिन भी देखे हैं जब देश के एक प्रधान मत्री ने कहा था कि दिल्ली से एक उर्पया भेजता हूं तो सिर्फ पंदरा पैसा गरीब गाउं के गरीब तक पहुंचता है यानि सरकारी खजाने से पैसा निकल रहा था लेकिन वो किसी और की जेब में जा रहा था ये ऐसा प्रस्टाचार था जो सीधे सामान्य जन को प्रभावित करता था मंदरेगा का पैसा सरकारी खजाने से निकलता था लेकिन मद्दूर को मद्दूरी नहीं मिलती थी गैस की सबसेड़ी किसी और के खाते में पहुंच जाती थी अपनी स्कॉलर्शिप पाने के लिए भी रिश्वत खिलानी परती थी दज साल पहले तक जो सरकार में थे उनको ये सूट करता था उनकी राजनीती को ये सूट करता था लेकिन साथियों हमने सरकारी खजाने की लूट को पूरी तरह से बंद कर दिया हमने जंधन आधार और मोबाइल की त्री शक्ति बनाई हमने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसपर डीबीटी के माध्यम से 34 लैक करोड 34 लाक करोड रुपिये सीटे लाभार्थियों के बेंग खाते में पहुँचाए अगर पहले वाला हाल होता और एक रुपिया और पंदर पैसा वाली थियरी होती तो 27-28 लाक करोड रुपिये गरीबों तक कभी पहुँचते ही नहीं कहीं और चले जाते 27-28 लाक करोड अलग अलग योजनाओं के करीब 10 करोड फर्जी लाभार्थि वो लोग जिनका कभी जन्म नहीं हुआ था लेकिन कांगजों पर वो जिन्दा थे योजनाओं के हगदार बन गए थे हमने ऐसे 10 करोड फर्जी दाम भटाए हैं इसका मतलब उसका बेनिफिट लेने वाले लोग कि हम मोदी का जैजे कार करेंगे क्या आप हैरान हो जाएंगे चार करोड फर्जी दाशनकार उसको हमने हटाया आप कलपरा कीजिए यह कितना बड़ा घोटाला था गरीबों का कितना बड़ा हक मारा जा रहा था आज इस हॉल में बैटे हर व्यक्ति को उस गरीब का चहरे याद करना चाहिए जिसे राशन की जरुद थी जिसे राशन मिलना चाहिए था लेकिन मिल नहीं रहा था वो गरीब सरकार को कोस्ता था अपनी किस्पत को कोस्ता था आज हमारी सरकार में उसी गरीब को वन नेशन वन राशन कार मिला है आज हमारी सरकार उसी गरीब को उसके खाते का पुरा का पुरा राशन मुक्त दे रहा है आज वो गरीब जम मुझे आशिरवाद देता है तो विपक्ष के बंद में गालिया फुटती है मेरे लिए भी गालिया वो गरीम मुझे अचिरवाद देता है इसलिए उस गरीम को भी डालिया लेकिन गालियों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा देश ने तो मन बना ही लिया है फिर एक बार फिर एक बार साथियों हमारी सरकार ने पहले दिन से ही अपनी गवननेंस को गरीब की गरीबा गरीब के कल्यान और गरीब के ससक्ति करण पर केंदिल्स रखा है खुले में शौच करना सडक पर सोना गंदा पानी पीना धुवे में जीवन बिताना अंदरे में रहना ये जीवन कोई शौख से नहीं जीता था परिवार का सदच से बिमारी के कारण बिस्तिर पर पड़ा हो मदद के बड़ले ठोकरे मिलती हो कोई रास्ता न सुझे यही स्थिपी थी आप सोचिए आए दिन अपमान कैसे कितने गूट गरीबों को पीने पड़ते थे यहां बेटे बहुत से सायट जीवन की कलपना भी नहीं कर सकते हैं कि कैसा जीवन था लेकिन मैं यह सब कुछ अनुभव करके यहां पहुँचा हूँ मैं उस जिन्दकी को जी करके आया हूँ इसलिए मुझे कितामों भी नहीं पढ़ना पड़ता और नहीं कैमेरा की माध्यम से वीडियो शूट करके देखना पड़ता है और इसलिए हमारी सरकार की जितनी भी फ्लेक्सिप योधना है उनमें आपको गरीब के सामाने जन के इस दुख दर्द का भी इलाज मिलेगा जिसको किसी नहीं पूछा उसको मोदी ने पूजा है साथियों आप पैसे बहुत लोगों को पता नहीं होगा कि एक बैंक खाता खोलने के लिए भी गरीब से गारंटी मागी जाते थी लोन की बात तो छोड़ दीजिए देश के एक बड़ी आवादी जो भुमिहिन थी उसे भी ऐसे ही छोड़ दिया गया था असी प्रतिसत से अधिक किसान जिनके पाँद दो एकड़ भी जमिन नहीं थी उन्हें भी अपने नसीब पर छोड़ दिया गया था करोड़ों नौजवानों के लिए बैंक के दरबाजे बन थे क्योंकि उनके पाँद भी गारंटी नहीं थी जिनके पाँद किसी को देने के लिए कोई गारंटी नहीं उनकी गारंटी मोदी ने ले ली इसी भावना ने मुद्रा योजना को जन्ब दिया इसके तहट लगबग 30 लाख करोड रुपिये 30 लाख करोड रुपिये हमने बिना गारंटी गरीब युवाओं को दिये हैं इसी भावना ने सेल्फ हेल्फ ग्रुप के अभ्यान को गति दी जिससे आज 10 करोर बहने जुड़ी हैं इसी भावना ने रेडी ठेले पुटपात पर काम करने वालों के लिए पीएम स्वनीदी योजना को जन्म लिया इसी भावना ने हाथ के कौशल से आजीविका कमाने वालों के लिए पीम विश्व कर्मा योजना को जन्म दिया इसी भावना से छोटे किसानों के लिए पीम किसान सम्मान निदी को जन्म दिया इसके तहत उन्हें करीब तील लाग करोड रुपिय मिले है कलपना कीजिए अगर नियत नहोती मोधी की गारंटी नहोती तो क्या होता आज जो ये मोधी की गारंटी का इतना सकारात्मक प्रभाव है वो किसी विज्यापन की महताज नहीं है मोधी उस गरीब की गारंटी बना है जिन की कोई गारंटी नहीं लेता था इसलिए देश का हर गरीब आज मोधी की गारंटी पर विश्वास करता है और मैं फिर कहूंगा ये तो कुछ भी नहीं है अभी तो और भी आगे जाना है साथियों हमारे देश में लंबे समय तक राजनितिक उपेख्षा का बहुत बड़ा सिकार देश का मिल्ल क्रांस भी रहा है आपने से जादा तर मेरी बात से कोरिलेट कर पाएंगे मिल्ल क्रांस का मतलब है वो वर्ग जो कठिनाईयों से लड़कर आगे तो आ गया लेकिन उसके आगे सपनों और आकाउशाओं का एक विशाल सौंसार होता है लेकिन मिल्ल क्रांस के सामने पहले चुनवतियों भी कम नहीं थी टैक्स का जंजाग बच्चों की पढ़ाई का दाईत्व उन्हें अपने से बहतर बनाने का तनाव हर छोटे बड़े काम के लिए सरकारी दफ्तरों के चक्कर मेंगे लोन का बोच एक तरह से पहले जीवन के हर दाइरे में समस्याएं ही समस्या थी ऐसे में मिडल क्लास का जीवन तीस जरूरों तक घिर्द सिमट जाता था एक अपना गहर बनाना दूसरा बच्चों की शादी हो जाए और तीसरा बच्चों को कहीं नोक्री मिल जाए उसका जीमन बस इसी आधार पर सिमट जाता था पिछले 10 वर्षों में हमने मिडल कास को मुसीबतों में बांधने वाली हर बेड़ी को तोड़ दिया है पहले दो लाग की इंकम पर टेक्स लग जाता था अब सात लाग की इंकम भी टेक्स प्री है GST की वज़े से लोगों के करीब साल भर में 45,000 करोड रुप्या बचे है बीतले 10 वर्षों में होम लोन पर इंटरेस्ट रेट भी कम हुए है परस्नल लोन के इंटरेस्ट रेट भी कम हुए है PM सिवकन्याद समृद्धी जैसी योजनाओं का लाग सबसे जादा मद्यमबर को मिल रहा है साथमयो मद्यमबर का एक बहुत बड़ा सपना होता है बच्चे की अच्छी पढ़ाई इस दिशा में भी पहले की सरकारों ने मद्यमबर की आकांख्शों का ध्यान नहीं रखा आज हमारी सरकार देश में तेजी के साथ एजुकेशन इंस्टिटूट खोल रही है बिते दस साथ में हर दिन भारत में दो नए कॉलेज बने प्रक्ति दिन डेली दो नए कॉलेज और हर हपते एक नई उनिवर्सिटी बड़ी है देश में रिकॉर्ड संख्या में नए आईटी आएम्स और मेडिकल कॉलेज खुले है 2014 तक देश में 400 से भी कम मेडिकल कॉलेज थे लेकिन उनकी संख्या 10 साल में 700 तक पहुँच गई है 2014 में पूरे देश में सिरफ 50,000 MBBS सीट थी आज देश में MBBS सीटों की संख्या बढ़कर एक लाग से ज़्यादा हो गई है मेडिकल में PG की सिटे भी दोगुनी सी ज़्यादा हो चुकी है सरकार ने स्थानी ये भासा में मेडिकल और एंजिनेरिंग की पढ़ाई का जो नेड़े लिया है उसका भी फाइदा मद्लमबर के बच्चों को मिला है हमारे मिडल कांस परिवारों के हजारो करो डुपिये अपने बच्चों को महार किसी देश में पढ़ाने में खर्च हो जाते थे एपैसे बचे इस दिशा में भी हमारी सरकार काम कर रही है आज दुनिया के एक से बढ़कर एक विश्व विद्धा लें जो नए सेक्टर खुले गए उन्होंने भी मध्यमबर के बच्चों के लिए आगे बढ़ने की नए रास्ते बनाए है स्पेस सेक्टर हो स्टार्ट अप हो ड्रोन और मैपिंग सेक्टर हो इन सब को नव जवानों के लिए खोल दिया गया है डिपेस सेक्टर में भी रिफांब करने से हमारे नव जवानों को नए आउसर मिल रहे है स्पॉर्ट सेक्टर में भी हमने जो आदूनी इंफ्रास्रेक्टर बनाया था ट्रांस्परंसी पर जो काम किया उसने भी नव जवानों के लिए नए अउसर बनाए अभी हमने जो पी-एम सूर्यगर मुप्त बिजली होजना शुरू किये है उससे भी बड़ी संग्यावे रोजगार और स्वर रोजगार के नए अउसर बनने वाए जा रहे है और उससे कर मद्दमबर का बिजली का बिल जीरो होने वाला है मद्दमबर का एक और बड़ा सपना होता है शहर में अपना घर लेकिन आप जानकर हरान रह जाएगे की शहर में रहने वाले मिदल कास के लिए पहले की सरकारों में एक भी योजना नहीं थी मद्यमबर के घरों के लिए पहली योजना अगर किसी सरकान ने बनाई तो हमारी सरकान ने बनाई हमने मद्यमबर के लोगों को घर के लोन में सबसीडी दी ब्याज में राहत दी इस पर करीब पच्चास हजार करोड रुपय हमने खर्च किये इसका भी बहुत बड़ा लाप मिडल क्लास परिवारों को मिला है उनके अपने घर का सपना पूरा हुआ है साथियों दिल्ली NCR के लोग जानते हैं कि पहले की सरकारों के समय कितने फ्लैंट फस गई थे लोग किराएं के घरों में रहते थे EMI भी भरते थे और अपने घर के पूरा होने के इंतजार में जीवन पूरा कर रहे थे Middle क्लास के इन परिवारों के भी पहले किसी सरकार ने सुनी नहीं थी हमारी सरकार 25,000 करोड पे के विवस्ता करके ऐसे अधूरे प्रोजेस को पूरा करवा रही है ताकि Middle कास के परिवार को उसका अपना घर मिल जाए उसने जो इन्वेस्टमेंट किया है उसको मकान मिल जाए ऐसी परिशानी फिर ना हो हमने इसके लिए भी रहरा कानून बढ़ाया है आज करीब सवा लाक बिंडिंग प्रोजेक्स लेरा के तहर रिजिस्टर है अब कोई ये मनमारी नहीं कर सकता कि किसी मिल जाएक के व्यक्ति का गर फसा दे या अधूरा छोड़ दे और ये काम मध्यमबर्गे परिवारों के जीवन में बहुत बड़ा राहत का काम है और ये ही तो मोधी की गारंटी है साथियों मोधी सिर्फ सहर में ही नहीं गाउं में रहने वाले लोगों की संपत्यों की भी चिंता कर रहा है गाउं में प्रोपर्टी के कागर ना होने की विज़े से लोकों की जिंदगी कचरी के चक्कर काटने में ही गुजर जाती है जमीन को लेकर जगडे ना हो कचरी का चक्कर ना लगे गाउं की प्रॉपर्टी पर लोन मिले इन बातों को ध्यान रखकर स्वामित्व योजना चलाई जा रही है बड़ी बड़ी इन्टरनेस्टल एजनसी कहती है कि लोगों के पास उनकी प्रॉपर्टी के राइट्स होना किसी भी देश के विकास के लिए बहुत जरूरी है स्वामित्व योजना कहता है अथ हमने करोडों परिवारों को उनके लैंड टाइटल दिये है आज देश के गाउं गाउं में ड्राउन की मदद से मैपिंग का काम चल रहा है प्रॉपर्टी के राइट देने का काम चल रहा है और इससे भी रोजगार के कितने मौके बनते हैं आप अंदाजा लगा सकते हैं साथियों 2014 तक पूरी दुनिया भारत को एक ओवर लोलेड फ्राइट के एडिस्टल वेट की तरफ देखती थी लेकिन आज भारत वो पैसेंजर बन चुका है जिसके बिना ग्लोबल फ्राइट उडान बने की सोज भी नहीं सकती अगले पाँच साल में भारत वो पाइलेट बनेगा जो ग्लोबल फ्राइट को नई बुलंदी के तरफ से ले जाएगा अगले पाँच साल अन्प्रेसिडेंटेट ट्रांस्फरमेशन के होंगे अगले पाँच साल अन्प्रेसिडेंटेट ग्रोथ के होंगे अगले पांच साल अन्प्रेसिडेंटेड एक्सपांशन के होंगे अगले प्लांच साल अन्प्रेसिडेंटेड प्रस्परीटी के होंगे और ये और ये मोदी की गारंटी है आपने मुझे अपनी बात रख रख रेकले सब के बीच बुलाया मैं आपको बहुत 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 धन्यवाद